Welcome to ShuklaStudyPoint, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे तीन प्रश्नों पर, और तीन प्रश्न ये बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। और आपको पता होगा इससे पहले हमने विभिन्न प्रश्नों पर चर्चा करी हुई है, जैसे कि हमने स्पेंसर के व्यक्तिवादी सिद्धांत को समझा, एक्वीनास के राज संबंधी विचार देखे, हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था हमने देखी, बोदां के अनुसार संप्रभुता की सीमाएं देखी, मैकियावेली के धर्म अरस्तु ने क्रांति का क्या अर्थ बताया इसको हमने देखा, सिसरो के समानता संबंधी विचारों को देखा, बोदां के संप्रभुता सिद्धांत की परिभाषा देना हमने सीख लिया, प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत के महत्व कैसे हम लिखेंगे उसको भी हमने आपको बता दिया, साथ ही अरस्तु के नागरिकता संबंधी विचारों पर भी हमने चर्चा कर ली। तो इस प्रकार से हमने अब तक कुल मिलाकर के दस प्रश्नों पर चर्चा कर ली है। आज के वीडियो में हम ग्यारह, बारह और तेरह नंबर प्रश्न पर चर्चा करेंगे। ठीक, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। वो प्रश्न और मैं उत्तर आपको बताता चलूंगा और साथ ही साथ आपको समझाता चलूंगा। इससे पहले दो वीडियो लेक्चर अपलोडेड अपलोड है, उनको देख लीजिएगा आप लोग। साथ ही साथ इसके आपके मॉडल पेपर भी अपलोड है और सिलेबस भी अपलोड है, दोनों आप देख लीजिएगा। ठीक, तो कुल मिलाकर के चार वीडियो अभी तक अपलोडेड थे, ये पांचवा वीडियो आपके सामने आने वाला है। तो लेक्चर तीन है ये कुल मिलाकर के। बाद में कहना चाहूँ Rajnitishastra Paper1 BA द्वितीय वर्ष, ठीक, इसके अंतर्गत प्लेटो के न्याय के बारे में चर्चा करेंगे। लॉक के मानव स्वभाव के बारे में हम देखेंगे क्या क्या चीज़ें लॉक के मानव स्वभाव के अंतर्गत आती है, मानव की प्रवृत्ति कैसे थी, या जैसे कि हॉब्स ने प्राकृतिक अवस्था में मानव को बताया था कि मानव जो होता था बहुत ही अराजक था, बहुत ही झगड़ालू था, एक दूसरे को मारने पीटने लगता था। जो निर्बल वर्ग थे उन पर जो सबल लोग होते थे वो मारते थे निर्बल लोगों को, उनकी ज़मीन हथिया लेते थे, उनका धन दौलत छीन लेते थे, जिसके कारण से लोग ब्रह्मा के पास गए। हमने बताया नहीं था उसमें हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था को। तो ऐसे ही हम लॉक के मानव स्वभाव का वर्णन करेंगे आज। ठीक, किसके बारे में? तो लॉक के मानव स्वभाव के बारे में अध्ययन करेंगे। और साथ ही साथ हम लॉक को एक लॉक को क्या कहा जाता है, अठारहवीं शताब्दी का अग्रदूत कहा जाता है। तो ये देखेंगे कि आखिरकार लॉक को अठारहवीं शताब्दी का अग्रदूत क्यों कहा जाता है। चलिए चर्चा करते हैं इन सभी प्रश्नों पर। ये सभी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए हमने इन प्रश्नों को इंक्लूड करा। चलिए शुरू करते हैं। तो दस प्रश्नों पर अब तक हमने चर्चा कर ली थी। ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने है कि लॉक के मानव स्वभाव का वर्णन कीजिए। अगर आपसे एग्जाम में प्रश्न ऐसा पूछ जाए कि लॉक के मानव स्वभाव का वर्णन कीजिए, तो आइए भी देखते हैं उत्तर। लॉक के अनुसार जो मानव था स्वार्थी मनुष्य जो था वो ना तो स्वार्थी था, ना झगड़ालू था, ना ही अहंकारी था। मतलब मानव एक समय मतलब सामान्य रूप से जीवन यापन करता था और एक दूसरे में जो है क्या संपत्ति सुमति बनी रहती थी लोगों में। ठीक, और मानस में तुलसीदास जी ने भी लिखा कि जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तहाँ विपत्ति निधाना। ठीक, तो जिसके घर में सुमति रहती है, आपस में लोग घर वाले इकट्ठा रहते हैं, एक दूसरे का कहना मानते हैं, वो सुमति कहलाती है। तो जहाँ पर ये चीज़ें रहती वहाँ पे धन कभी जो है कमी नहीं होती धन की। लेकिन जहाँ पे ये सारी चीज़ें नहीं होती, कुमति होती है कि कहे भैया फला जो है ये चीज़ ले आओ, तब कहेंगे नहीं नहीं हम नहीं लाएंगे, उनसे कह दो, तो यहाँ पे कुमति हो गई। ठीक, ईर्ष्या, तो कुमति यहाँ पे हो जाएगी, वहाँ विपत्ति हमेशा आती रहेगी। तो भैया इस समय का मानव जो लॉक का मानव है वो कैसा था? वो एकदम शांत स्वभाव का था, ना झगड़ालू था, ना तो स्वार्थी था, ना तो अहंकारी था। ठीक, उसमें उचित एवं अनुचित के निर्धारण करने की क्षमता थी। तो लॉक ने कहा कि मानव जो था वो उचित और अनुचित निर्धारित कर लेता था। लेकिन हॉब्स ने क्या कहा था? हॉब्स ने कहा था मानव को अराजक तत्व माना। इसने कहा मानव उचित और अनुचित, किसने? हॉब्स ने। जबकि लॉक क्या कह रहे हैं? मानव उचित और अनुचित का जो है अनुभव, मतलब उसको जानता था कि कौन से कृत्य जो है या फिर कौन से कार्य उचित हैं और कौन से कार्य अनुचित हैं। ठीक, ये जानता था लॉक का मानव। लेकिन हॉब्स का मानव जो था ये सारी चीजें नहीं जानता था। ठीक, उसका मानव झगड़ालू था, स्वार्थी था, अहंकारी था हॉब्स का, लेकिन लॉक का मानव ऐसा नहीं था। मनुष्य न्याय एवं विवेक के अनुसार कार्य कर सकता था। इनके समय मनुष्य मतलब अपने विवेक के अनुसार, न्याय के अनुसार अपना कार्य करता था। उसमें सह अनुभूति, सह अनुभूति मतलब होता है एक दूसरे को देखो तो उनके साथ, मतलब जैसे कि कोई दुख में है तो उसके साथ दुखी हो जाओ, कोई सुख में है तो उसके साथ सुखी हो जाओ, इसी को क्या कहते हैं? सह अनुभूति कहते हैं। साथ साथ जो कोई चीजें हो, मतलब आपके फ्रेंड को कोई हो गया, मतलब कोई, कोई फ्रेंड है आपका, उसको बहुत ज़्यादा दुख है, तो आप भी इस तरीके से व्यवहार करें ताकि उसको लगे कि हाँ मेरा दोस्त है, और मतलब कि तो आप भी थोड़ा दुखी हो जाए। तो ये होती है सह अनुभूति। ठीक है, जैसा वो अनुभूति कर रहा है वैसे आप अनुभूति कर रहे हैं, तो इसी को सह अनुभूति कहते हैं। ठीक, तो उसमें सह अनुभूति, प्रेम और दया के गुण स्वाभाविक रूप से पाए जाते थे। तो लॉक के मानव के अंतर्गत जो मनुष्य था प्राकृतिक अवस्था का, यानी जब राज्य की उत्पत्ति नहीं हुई थी, इस समय की बात ये लॉक महोदय कर रहे हैं, तब क्या था मानव कैसा था? मानव प्रेम कर, प्रेम मतलब प्रेम की चीजें जानते थे, प्रेम करना भी जानता था। आज वाला प्रेम नहीं, वो एक दूसरे से प्रेम, प्रेम होता था, माता पिता के प्रति प्रेम, मतलब हर क्षेत्र में प्रेम होता, एक ही प्रेम नहीं होता। तो सहानुभूति, प्रेम, दया के गुण, ये सारी चीजें जानता था। लॉक यह मानते हैं कि मनुष्य सदैव अपने कर्तव्य का पालन नहीं करते हैं। मनुष्य जो होते हैं सदैव अपने कर्तव्य का पालन नहीं करते हैं, वे अक्सर सत्य नहीं बोलते हैं, परंतु उन्हें यह मालूम है कि सत्य बोलना चाहिए। लॉक का मानव प्राकृतिक अवस्था में यह जानता था कि जो है हमेशा अपने कर्तव्य पालन करना चाहिए, लेकिन फिर भी जो है विभिन्न कर्तव्य होते थे, तो कुछ ऐसे कर्तव्य होते थे उनका पालन नहीं कर पाता था इनका मानव, और ना ही मतलब हमेशा सत्य ही बोलता था, जबकि ये बातें उनको पता थी कि हाँ सत्य बोलना चाहिए, सत्य बोलना ठीक माना जाता है, ये सारी चीज़ें इसको पता थी। विवेक और ज्ञान मनुष्य को पशु से अलग बनाता है।
भैया विवेक और ज्ञान जो होता है मनुष्य को पशु से अलग बनाता है, इसीलिए कहा गया मानस में एक पंक्ति कही गई रामचरितमानस में कि बिना पढ़ा नर पशु कहावे। तो मतलब कहने का आशय यहाँ पे ये है कि अगर मनुष्य के पास ज्ञान होता है और विवेकानी कोई भी प्राणी हो उसके पास ज्ञान और विवेक हो जाएगा तो वो भी मनुष्य की कैटेगरी में आ जाएगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चिंपैंजी बंदर जो होता है वो मतलब उसके पास थोड़ा दिमाग होता ज़्यादा तो मनुष्य की कैटेगरी में कहीं कहीं पे आ, आ जाता है। ठीक, तो विवेक और ज्ञान जो होता है मनुष्य को किससे अलग करता है? पशुओं से अलग करता है। ठीक, जहां हॉब्स ने माना था कि मनुष्य की समस्त क्रियाओं की मूल प्रेरणा स्रोत शरीर को सुख पहुंचाना होता है, वहां लॉक का विचार यह है कि मनुष्य आत्मा की आवाज़ सुनता है और उसके अनुसार आचरण करता है। तो जो हॉब्स महोदय थे ये क्या मानते थे? हॉब्स महोदय मानते थे कि भैया शरीर को सुख की अनुभूति हो जाए, आत्मा आत्मा कोनो मतलब नहीं। तो हॉब्स कहते थे शारीरिक सुख का भोग मिले, मतलब शारीर शारीरिक सुख मिले और हम उससे कोई मतलब नहीं। लेकिन जो इनका जो लॉक का मानव है प्राकृतिक अवस्था का, ये आत्मा की आवाज़ सुनता था और उसके अनुसार आचरण करता था, मतलब आत्म अनुभूति यहाँ पे ज़्यादा थी। ठीक, वहाँ पर शरीर की अनुभूति, यहाँ पे आत्मानुभूति है। यह सदैव स्वार्थी नहीं होता था, मतलब हमेशा स्वार्थी यहाँ का मानव नहीं होता था, कभी कभी हो जाता था लेकिन हमेशा नहीं होता था। कभी कभी झूठ भी बोल देता था, कभी कभी अपने कर्तव्यों से वंचित भी हो जाता था, ऐसी व्यवस्था थी, लेकिन कभी कभी मतलब अपवाद के रूप में ये सारी चीज़ें, एक्सेप्शन। यह सदैव स्वार्थी नहीं होता था बल्कि उसमें परोपकार एवं त्याग की बलवती भावना होती थी। तो इनका मानव ठीक ठाक था प्राकृतिक अवस्था में, किसका? तो लोगों ने सोचा क्यों ना एक चीज बनाई जाए। लॉक ने कहा कि मतलब लॉक के विचारों के अनुसार देखा जाए तो लॉक ने कहा कि इसे मानव जो था वो लॉक का मानव झगड़ा वगड़ा नहीं करता था, सब एक दूसरे से क्या करते थे, सहानुभूति, प्रेम, दया इत्यादि की भावना रहती थी। तो इनका जो इनके राज्य संबंधित उत्पत्ति का सिद्धांत है, इन्होंने कहा कि नहीं सामाजिक समझौता हुआ, उसके तहत जो है सारी चीजें हुई लॉक के अनुसार। हॉब्स ने कहा कि ब्रह्मा के पास गए, कहे कि नहीं बहुत ज़्यादा अराजकता फैली है समाज में, तो ब्रह्मा ने मनु को राजा बना करके भेजा। और वही मनु और श्रद्धा का प्रेम प्रसंग जयशंकर प्रसाद जी लिखते हैं कि नील परिधान बीच सुकुमार खिल रहा मृदुल खुला अंग, खिले हों जो बिजली के फूल मेघ बन बीच गुलाबी रंग। ठीक, चलिए भैया शुरू करते हैं आगे। तो ये प्रश्न आपका क्लियर हो गया। अगर लघु उत्तरीय में प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है तो आप इसको जितनी चीज़ें हमने बताई है इसको आराम से आप दो बार वीडियो सुनेंगे, सब चीज़ें आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ये रटने की जरूरत नहीं है, एकदम कहानी के माध्यम से हमने आपको बता दी। अब प्लेटो का न्याय सिद्धांत क्या है, प्लेटो का न्याय कैसा था? प्लेटो ने अपनी पुस्तक है, इनकी एक पुस्तक का क्या नाम है, रिपब्लिक। तो प्लेटो की पुस्तक का क्या नाम है, रिपब्लिक। तो इन्होंने अपनी रिपब्लिक नामक पुस्तक में न्याय को परिभाषित करते हुए कहा, क्या कहा भैया, आइए देखते हैं।
इन्होंने कहा कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को यह मतलब वह उपलब्ध होना चाहिए जो उसे प्राप्य है, यानी जो वो मतलब चाहता है वो उसको क्या होना चाहिए, उसके पास होना चाहिए। यानी प्राप्य मतलब होता है जो उसको चाहिए, इच्छा जो उसकी हो, इच्छा, आवश्यकता और मांग में हमने अंतर बताया था अभी बीए फर्स्ट ईयर वालों को, ठीक है, अभी लेक्चर हमने अपलोड किया। हालांकि आप लोग सेकंड ईयर में हैं तो जान लीजिए इच्छा, आवश्यकता और मांग तीनों में डिफरेंस होता है। तो प्रत्येक व्यक्ति को वह उपलब्ध होना चाहिए जो उसे प्राप्य है, मतलब जो चाहता है। प्लेटो अपने न्याय सिद्धांत की व्याख्या करने के पूर्व तत्कालीन यूनान में प्रचलित सोफिस्ट विचारकों के विचारों का खंडन करते हैं। इसके बाद उसने अपने न्याय की व्याख्या की। तो जो प्रचलित वहाँ पे सोफिस्ट विचारकों के सिद्धांत थे उनको खंडित करते हुए इन्होंने अपने न्याय के विचार का सिद्धांत दिया। क्या कहा? तो प्लेटो का कहना है कि प्रत्येक व्यक्ति की आत्मा में आत्मा में तीन प्रकार की नैसर्गिक प्रवृत्तियां होती हैं। नैसर्गिक मतलब होता है प्राकृतिक, यानी प्रदत्त होती हैं, उसको प्राप्त हुई होती हैं। तो प्रत्येक व्यक्ति की आत्मा में तीन प्रकार की प्रवृत्तियां होती हैं जो कि प्रकृति के द्वारा मिली हुई होती हैं वो प्रवृत्तियां, ठीक, निवास करती हैं, जैसे ज्ञान, साहस और भूख। तो मनुष्य को भूख लगती है, जैसे बच्चा पैदा होता है तो उसको भूख जरूर लगती है, चिल्लाने लगता है, तुरंत भूख लगती है। तो पहली बात, मनुष्य के अंदर कुछ ना कुछ ज्ञान जरूर होता है, ये नैसर्गिक प्रवृत्तियां होती है आत्मा के अंदर। तो आत्मा ज्ञानवान होती है, आत्मा साहसी होती है और आत्मा भूख लगना वगैरह ये सब जानती है। तो तीन प्रवृत्तियां होती है जो है आत्मा की, और वो नैसर्गिक होती हैं किसके अनुसार? प्लेटो के अनुसार ज्ञान, साहस और भूख। जिस व्यक्ति में ज्ञान की प्रधानता होती है मित्रों, वह शासन का कार्य करता है, और जिसमें साहस की प्रधानता होती है वह सैनिक का कार्य कुशलता से करता है। तो भैया जे मतलब जिसके पास ज्ञान ज़्यादा होगा वो क्या करेगा? जिसके पास ज्ञान ज़्यादा होगा, ज्ञान की प्रधानता होगी, वह शासन का कार्य करेगा, यानी शासन चलाएगा। जिसके पास साहस की प्रधानता होती है वो सेनापति बनेगा, सैनिक का मतलब सैनिकों को अपने अंडर में रखेगा। और जिस व्यक्ति में भूख की प्रधानता होगी वह उत्पादन का कार्य करते करते हैं। मतलब जो भैया जिसके पास भूख की उत्पत्ति मतलब प्रधानता ज़्यादा होगी जो ने आत्मा में, वो आत्मा क्या करेगी? वो उत्पादन के साधनों में भिड़ जाएगी। तो एक तो हो गया राज्य चलाने वाला राजा बन जाएगा जिसके पास ज्ञान होगा, एक भैया राजा के हुक्म को मानने वाला सेनापति हो जाएगा, यानी सेना रक्षक बन जाएगा, ठीक है। और एक जो हो जाएगा भूख वाली, वो भूख वाला कौन बन जाएगा? तो वो बन जाएगा भैया जो वैश्य वगैरह होते हैं, यानी जो मतलब उत्पादन करने वाले चीज होते हैं, वो बन जाएगा। ये कौन कहते हैं? प्लेटो कहते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, जिसमें तो ये कुल मिला के समझ गए बात आप। तो वे उत्पादन का कार्य कर सकते हैं। इसी आधार पर समाज में तीन प्रकार के वर्ग होते हैं। इन्होंने कहा प्लेटो ने कि इसी प्रकार से इसी आधार पर हम कह सकते हैं कि किसी समाज में तीन प्रकार के वर्ग पाए जाते हैं। पहला शासक वर्ग, दूसरा सैनिक। जैसे अपने यहाँ पे पढ़ते हैं वर्ण व्यवस्था चार प्रकार की, ब्राह्मणोस्य मुखामासीद बाहुराज्यान्यः कर्ता उर्तदस्य वैश्याः पादाभ्याम शूद्रो अजायतः। इस प्रकार से हम पढ़ते हैं कि एक विराट पुरुष के मुखमंडल से ब्राह्मण की उत्पत्ति हुई, जिसका कार्य अध्ययन अध्यापन करवाना इत्यादि कार्य था, कर्मकांड वगैरह करवाना था ब्राह्मण का। भुजाओं से क्षत्रिय उत्पन्न हुए, यानी जो है ब्राह्मणों से मुखामासीत बाहुराज्यान्य करता, बाहु यानी भुजाओं से कौन उत्पन्न हुआ? क्षत्रिय उत्पन्न हुए। उनका कार्य क्या था? रक्षा करना, यानी वो कार्य कौन सा कर रहे हैं? सैनिक शासक का कार्य कर रहे हैं, ठीक। और और क्या था? तो और भैया दूसरा था मतलब मतलब ब्राह्मणों से मुखामासित बाहुराज्यान्य करता उर तदस्य वैश्याः, जंगे के पास से कौन निकला? वैश्य की उत्पत्ति हुई और वो क्या करने लगा? वो उत्पादन के कार्य में भिड़ गया। और शूद्रो मतलब मतलब जो शूद्र था वो पैरों की से उसकी उत्पत्ति हुई, ठीक। ब्राह्मणों से मुखामासित बाहुराज्यान्य करता उर तदस्य वैश्या पादाभ्याम, पाद मतलब पद मतलब होता है पैर से, तो पादाभ्याम शूद्रो अजयतः, ठीक। ये वैदिक श्लोक है, तो यही मतलब वर्ण व्यवस्था अपने यहाँ प्रचलित है। अब प्लेटो का कह रहे थे, प्लेटो ने कहा कि ज्ञान, साहस और भूख ये प्रकृति प्रदत्त करके भेजती है किसी व्यक्ति को, उसके अंदर ये होती है। इसी तीनों के आधार पर हम तो ज्ञान से बनेगा शासक, साहस से बनेगा सैनिक और भूख से बनेगा उत्पादक। यानी जिसके पास ज्ञान ज़्यादा होगा वो शासक बनेगा, जिसके पास साहस होगा वो सैनिक बनेगा, और जिसके पास भूख ज़्यादा होगी या भूख जिसको ज़्यादा लगेगी वो उत्पादन के कार्य में भिड़ जाएगा। ये तीनों वर्ग अपना अपना कार्य करें और कोई भी एक दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप ना करे, वही न्याय है प्लेटो का। क्या न्याय है कि भैया जो शासक है वो अपना शासन कार्य देखें, जो सैनिक है वो राज्य की रक्षा करें इत्यादि कार्य करें, और जो उत्पादक है वो अपना जो है खेती बाड़ी करे और अपना उत्पादन के कार्यों में भिड़े रहें। तो ना तो सैनिक जो है वो उत्पादन के कार्यों में जाए और ना सैनिक शासक के कार्यों में जाए, ना शासक सैनिक के कार्यों में जाए, ना शासक उत्पादक के कार्यों में जाए, ना उत्पादक सैनिक के कार्यों में, ना उत्पादक शासक के कार्यों में जाए। मतलब इन तीनों में एक दूसरे के प्रति एक दूसरे का कार्य लोग ना करें, तो यही न्याय है किसके अनुसार? प्लेटो के अनुसार, प्लेटो का न्याय। ठीक, समझ में आई बात? <clears throat> प्लेटो का कहना है कि किसी भी व्यक्ति में ये तीनों नैसर्गिक प्रवृत्तियां निवास कर नहीं सकती, मतलब तीनों नैसर्गिक प्रवृत्तियां किसी एक ही व्यक्ति के अंदर निवास नहीं कर सकती, ये प्लेटो ने कहते हैं, मतलब प्लेटो, प्लेटो का मानना ऐसा। प्लेटो का न्याय सिद्धांत इस प्रकार कार्य विशेषीकरण के सिद्धांत पर आधारित है। किसके अनुसार है ये? कार्य विशेषीकरण के सिद्धांत पर आधारित है। किसका जो है न्याय? तो प्लेटो का न्याय। कार्य को इन्होंने बांटा और कहा अगर एक दूसरे के कार्य में लोग हस्तक्षेप करते हैं तो यही न्याय का उल्लंघन हो जाएगा। अकॉर्डिंग टू प्लेटो, वह शासक और सैनिक वर्ग को राज्य का अभिभावक मानता है। उसके अनुसार शासक को क्या करना चाहिए? शासक को दार्शनिक होना चाहिए, तभी आदर्श राज्य की संभव मतलब स्थापना संभव हो सकती है। तो जब एक शासक जो होगा वो ज्ञानवान होगा, और जो व्यक्ति ज्ञानवान होगा उसको मतलब दर्शन का ज्ञान होगा, मतलब वो दार्शनिक बनेगा। और जब भैया वो दार्शनिक बनेगा, जब राजा जो होगा वो दार्शनिक होगा यानी ज्ञानवान होगा, किसी भी क्षेत्र का, किसी भी एरिया का प्रधानमंत्री या राजा या फिर कोई जो शासक हो, रूलर हो किसी भी एरिया में, जब तक वो ज्ञानी नहीं होगा तब तक उस राज्य की आदर्श रूप से कल्पना नहीं की जा सकती या आदर्श राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती, मतलब एक अच्छे राज्य की कल्पना हम नहीं कर सकते। यही बात प्लेटो कहते हैं कि जो राजा होता था उसको पढ़ना जरूरी था, यानी उसके पास ज्ञान होना चाहिए, और ज्ञान होगा तो उसी वही व्यक्ति दार्शनिक होगा। तो राजा को क्या कहा इन्होंने कि राजा को दार्शनिक होना चाहिए। ठीक, इतनी बात समझ में आई तो प्लेटो का न्याय समझ में आ गया। चलो तीसरा देखते हैं हम, तेरहवां नंबर प्रश्न। तो इससे पहले हमने बारह देख लिए, तेरहवां देखते हैं, लॉक को अठारहवीं शताब्दी का अग्रदूत क्यों कहा जाता है? लॉक भैया जो थे, और शताब्दी क्या होती पहले समझ लो। इस शताब्दी से सत्रहवीं शताब्दी यहाँ पे कहा गया है, यहाँ पे देखिए सत्रहवीं शताब्दी, सत्रहवीं शताब्दी का मतलब होता है सोलह सौ से लेकर के सत्रह सौ के बीच का जो समय होता है उसी को क्या कहते हैं, सत्रहवीं शताब्दी कहते हैं। तो 1601 से लेकर के या फिर 1600 के बाद से जितना समय होता है 1700 के बीच का, इसको सत्रहवीं शताब्दी, इसके मतलब इसके बाद जो 1701 से लेकर के 1800 बीच का जो समय काल है इसको हम क्या कहते हैं, अठारहवीं शताब्दी। ठीक, ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से इस समय कौन सी शताब्दी चल रही है, तो इस समय इक्कीसवीं शताब्दी चल रही है, क्योंकि 2021 चल रहा है, तो कौन सी चल रही है, इक्कीसवीं शताब्दी। 21 साल इक्कीसवीं शताब्दी में हम लोग आगे बढ़ चुके हैं। ठीक, समझ में आई बात। आप देखो एक शताब्दी, तो लॉक सत्रहवीं शताब्दी का विचारक था, यानी 1601 से लेकर के 1700 के बीच का समयकाल प्लेटो का मतलब लॉक का है। ठीक, लॉक का है, समझे आप। चलो आगे बढ़ते हैं। और उसने 18वीं शताब्दी के प्रारंभिक दिनों को देखा था, यानी जब 1701, 1702, 3, 4, 10 इस समय के आसपास को उसने देखा था। लॉक ने सत्रहवीं शताब्दी में जो विचार व्यक्त किए थे अपने सारे तमाम सारे विचार, हमने अभी लॉक के विचारों को आपको समझाया होगा, लॉक के मानव स्वभाव का वर्णन कैसा था, ये सारी चीजें। तो लॉक ने सत्रहवीं शताब्दी में जो विचार व्यक्त किया था उसी को लोगों ने आधार बनाया, जो विचारक नए नए आए उन्होंने आधार बनाए इनके विचार मतलब इनके विचारों को, और इसी मतलब इस पर सिद्धांत दिए अपने अपने। ठीक, जैसे उदारवाद का जन्मदाता जो है वो लॉक को ही माना जाता है। जो उदारवादी विचारधारा का जनक है वो कौन है, लॉक है। लॉक के प्रतिनिधि शासक शासन का जो विचार दिया था, लॉक ने प्रतिनिधि शासन का जो विचार दिया था वही आगे चलकर लोकतंत्र हो गया। अमेरिकी संविधान का निर्माण करते समय लॉक के विचारों का समावेश करते हुए स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का नारा दिया गया। ये किसके विचार थे? तो ये थे लॉक के विचार। इसीलिए लॉक को 18वीं शताब्दी का अग्रदूत कहा जाता है, क्योंकि 18वीं शताब्दी में जो विद्वानों ने विचार दिए, वो विचार जो थे वो कहीं ना कहीं पे लॉक के विचारों से मैच करते थे या लॉक के विचारों पर आधारित हुआ करते थे, इसलिए इनको अग्रदूत कहा गया। अग्रदूत मतलब होता है कि इन्हीं के मतलब इन्हीं के विचारों को मतलब दोहराया गया, इन्हीं के विचारों को आधार मान करके आगे उनमें संशोधित करते हुए लोग करते गए। तो अमेरिका के संविधान में यहाँ तक कि स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का जो नारा दिया गया था, ये इन्हीं का विचार था। विद्रोह के अधिकार का समर्थन लॉक ने ही किया था। तो विद्रोह के अधिकार का समर्थन किसने किया था? लॉक ने ही किया था, जिसके आधार पर फ्रांस की राज्य क्रांति हुई थी। जो विद्रोह हुआ था मतलब फ्रांस में फ्रांस की क्रांति जो हुई थी, उसका समर्थन किसने करा था? लॉक महोदय ने करा था जब फ्रांस की क्रांति हुई थी, ठीक। हुई। अतः 18वीं शताब्दी पर लॉक के विचारों का प्रभाव पड़ा। तो 18वीं शताब्दी पर लॉक के विचारों का प्रभाव खूब धड़ल्ले के साथ पड़ा। लोगों ने इनके विचारों को खूब आधार बनाया और लोगों ने इनके विचारों को आधार बना करके अपने विचार बहुत सारे दिए। यहाँ तक कि अमेरिका के संविधान में भी स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का जो नारा दिया गया, वो उस अमेरिका में मतलब स्वतंत्रता के लिए ये सारी जो मुद्दे थे, फ्रांस की क्रांति का समर्थन हुआ, ये सारी बातें कौन किया था? लॉक ने किया था। इसलिए इनका जो प्रभाव था वो अठारहवीं शताब्दी पर पड़ा, इसलिए इनको अठारहवीं शताब्दी का अग्रदूत माना जाता है। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। तो कुल मिलाकर के आपने समझ लिया बातें। तो फिर इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और अगले वीडियोस में चौदह पंद्रह इस प्रकार के प्रश्नों को देखेंगे। हम बात करेंगे अगले वीडियो में सिसरो के कानून संबंधी विचार, मैकियावेली को उसके युग का शिशु क्यों कहा जाता है उसको देखेंगे। मैकियावेली को उसके युग का शिशु कहा जाता है, क्यों कहा जाता है इसको देखेंगे। रूसो के प्राकृतिक अवस्था का वर्णन देखेंगे। अभी तक हमने लॉक की प्राकृतिक अवस्था आपको बता दी, हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था बता दी। अब हम देखेंगे रूसो की प्राकृतिक अवस्था, ठीक, ध्यान रखेंगे। और लॉक की प्राकृतिक अवस्था तो फिर हमने थोड़ी बहुत बता ही दी है, फिर देख लेंगे लॉक की प्राकृतिक अवस्था थोड़ी बहुत कि क्या थी क्या नहीं थी, उसको थोड़ा और देखेंगे हम। मतलब वैसे देखने का प्रयास नहीं करेंगे, लेकिन ऐसा प्रश्न पूछ लेगा तो आप वहां पे कर सकते हैं। यहाँ से प्रश्न आपसे क्या पूछा गया था, ग्यारहवां नंबर प्रश्न, कि लॉक के मानव स्वभाव का वर्णन कीजिए। तो भैया चाहे मानव स्वभाव का वर्णन आपसे पूछ ले और चाहे आपसे पूछे लॉक की प्राकृतिक अवस्था, तो प्राकृतिक अवस्था में मानव कैसा था, तो वही चीज होगी कि राज्य की स्थापना से मतलब कि जो प्राकृतिक अवस्था है उसमें इन्होंने कहा, बस आगे यही आपको जोड़ देना है, बाकी यही उत्तर आपको लिख देना है, ठीक। तो सत्रह नंबर जो प्रश्न है वो एक बार हो चुका है, उसको हम नहीं करवाएंगे। उसके बाद में हम अट्ठारह नंबर प्रश्न पर चलेंगे। इसी प्रकार से आगे बढ़ते हुए हम चलते रहेंगे। लास्की के बहुलवाद को देखेंगे, कार्ल मार्क्स के अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत देखेंगे, मार्क्स के राज संबंधी विचार क्या थे, मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचार क्या थे, ठीक है, जेएस मिल का जो उपयोगितावाद था वो क्या था, स्वतंत्रता और समानता पर लास्की की कैसे विचार थे, हीगल का द्वंद्वात्मक पद्धति कैसी है, इन सभी मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। तो भैया फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर आपको अगला चैप्टर ये सारी वीडियोस देखनी है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा टाइम टू टाइम अगर सब्सक्राइब कर देंगे तो। चलिए फिर।